हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका होस्ट अंशुमन और आप देख रहे हैं the bihar explorer. पहले मैं जो है वो हेडिंग रिपीट कर देता हूं, फिर चलेंगे एक्चुअल न्यूज़ पे। तो 18 करोड़ से patahi airport का रनवे का होगा जीर्णोद्धार। अगले तीन वर्ष में एक हजार बेड का बनेगा कैंसर हॉस्पिटल, यानी मैं homi bhabha Cancer hospital की बात कर रहा हूँ। तीस एकड़ जो एक्स्ट्रा ज़मीन दिया गया है होमी homi bhabha Cancer hospital को, आ, उसमें जो है वो एक हज़ार बेड का कैंसर हॉस्पिटल बनना है। सदतपुरा गुमटी पर आरओबी के लिए 48 करोड़ की प्रशासनिक स्वीकृति मिल चुकी है। यही नहीं और भी बहुत सारे न्यूज़ हैं, तो बने रहें हमारे साथ इस पूरे वीडियो में। तो आइए देखते हैं क्या है न्यूज़। सबसे पहले बात कर लेते हैं एयरपोर्ट के ऊपर, उसके बाद चलेंगे बाकी न्यूज़ पे। ग्यारह मार्च को जो है वो डीएम ने किया था निरीक्षण। तो आपको बता दें कि रनवे की मरम्मत व जीर्णोद्धार के लिए आरसीडी से मांगा गया था प्रस्ताव। तो रनवे जो है patahi airport का, उसका 18 करोड़ की लागत से जीर्णोद्धार व कालीकरण होगा। इसीलिए जो है वो patahi airport से जो उड़ान की उम्मीद है वो बढ़ गई है। इसको लेकर पथ निर्माण विभाग प्रमंडल संख्या एक के कार्यकालक अभियंता ने डीएम सुब्रत कुमार सेन को प्रस्ताव भेजा है। इसको जो है वो विभाग में भेजने तथा मंजूरी के बाद आरसीडी एक द्वारा यह काम किया जाएगा। साथ ही सुब्रत कुमार सेन ने जो है वो ग्यारह मार्च को पताही हवाई अड्डे का जो है वो निरीक्षण किया था। इसके बाद जो है इन्होंने कहा था कि इसकी मरम्मत करना बहुत ज़रूरी है और इसका ज़रूरत बताते हुए प्रमंडल संख्या एक जो जो कार्यपालक अभियंता हैं उन उनसे प्रस्ताव मांगा था। आपको बता दूं कि पताही हवाई अड्डे से उड़ान की संभावना टटोलने के लिए पिछले सप्ताह ही एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की टीम ने इसका निरीक्षण किया था। आपको ये भी ये भी बात पता होगा कि अभी पताही हवाई अड्डा का जो रनवे है वो अधिकतम 1350 मीटर का ही हो सकता है। वर्तमान में जो है वो सिर्फ 1200 मीटर का ही रनवे है। जगह चाहिए था 600 मीटर और रनवे बढ़ाने का, लेकिन उतना जगह तो है नहीं। ऐसा हो सकता है जो रनवे की दिशा है अगर उसे बदल दिया जाए तो ऐसा किया जा सकता है, लेकिन ये भी कोशिश की गई थी। लेकिन आपको बता दूं कि बड़े विमानों की उड़ान के लिए आपको पता ही होगा कि 475 एकड़ ज़मीन की मांग की गई थी। ये जो है वो 2017 में ही इसकी मांग हुई थी। इसका जब निरीक्षण किया गया तो पता चला कि भूमि अर्जन करते हुए, सारा काम करते हुए जो टोटल खर्चा है वो 70 अरब रुपए खर्च होंगे इस एयरपोर्ट को बनाने में, अगर दूसरे दिशा में करके अगर एयरपोर्ट बनाया जाए तो। 70 अरब मतलब समझ रहे हो 7000 करोड़ रुपए की लागत से इस एयरपोर्ट को बनाना पड़ता, इसलिए जो है ये ठंडा बस्ता में चला गया। तो 2017 में अगर सत्तर अरब लग रहे थे तो अभी तो और ज़्यादा ही लग, लगेगा, कम से कम अस्सी या पचासी अरब तो लग, लग ही जाएगा। तो इससे अच्छा है कि जैसे भागलपुर को नया जगह एयरपोर्ट, नया जगह जो दिया गया है एयरपोर्ट के लिए, वैसे ही Muzaffarpur को भी नया जगह दे दिया जाए।
भागलपुर ने 475 एकड़ ज़मीन दिया है नया जगह पे, और जो वहाँ पे पुराना एयरपोर्ट था उसका ज़मीन जो है वो दूसरे कार्यों के लिए यूज़ होगा। वैसे ही यहाँ पे भी हो सकता है, लेकिन हमारे Muzaffarpur में जो नेता बैठे हुए हैं वो उनके मुंह से आवाज़ ही नहीं निकलती है, कोई मांग ही नहीं होता इधर से। इसीलिए तो अभी तक एक वंदे भारत क्या अमृत भारत तक नहीं मिला है Muzaffarpur को, जबकि बिहार का दूसरा सबसे कमाऊ स्टेशन है muzaffarpur junction. एयरपोर्ट की बात तो छोड़ ही दी जाए तो क्या ही कहा जाए, ऐसे थोड़ी उम्मीद तो जगी है, कम से कम छोटा प्लेन ही अगर यहाँ से उड़ाया जाए, शुरुआत तो हो कम से कम। आ, मुझे लगता है ऐसे कारण जो भाड़ा भी होगा वो थोड़ा बाकी एयरपोर्ट से ज़्यादा ही होगा, लेकिन कोई ना, शुरुआत तो हो। जैसे जैसे यात्रियों की संख्या बढ़ेगी, उम्मीद करते हैं सरकार को भी इसका आभास होगा कि यहाँ पे भी एयरपोर्ट का ज़रूरत है, तो कहीं दूसरे जगह पे एयरपोर्ट बनाया जा सके। फ़िलहाल में कम से कम ये भी शुरू हो। तो काफ़ी बात हो गया एयरपोर्ट पे, चलते हैं अगले न्यूज़ पे। अगला जो है वो बहुत ही बड़ा खुशखबरी है। आपको पता होगा कि 30 एकड़ ज़मीन जो है वो homi bhabha Cancer hospital को दिया गया है। तो 30 एकड़ जो ज़मीन मिली है उसके मिलने के बाद homi bhabha Cancer hospital एवं अनुसंधान जो केंद्र है उसका विस्तार होगा। तीन साल में एक हज़ार बेड का अस्पताल जो है वो बनाया जाएगा। यहाँ जो है अब एकेडमिक गतिविधियाँ भी शुरू होंगी, साथ में वुमन और चाइल्ड्स विंग भी बनाया जाएगा। साथ ही आपको बता दूं कि homi bhabha Cancer hospital में कैंसर पीड़ित बच्चों के लिए सूबे का सबसे बड़ा डेडिकेटेड सेंटर बनेगा। आप सभी को पता होगा कि अभी कैंसर हॉस्पिटल का काम जो है वो चल ही रहा है और आजकल जो है वो कैंसर पीड़ित जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। इसके कारण से छः छः महीने तक नंबर लगे रह जा रहे हैं, कितने लोगों को कैंसर जो है वो ज़्यादा फैल जा रहा है, कितने लोग इसके कारण से मर जा रहे हैं। इसी चीज़ को देखते हुए जो है इसे तीस एकड़ ज़मीन और आवंटित किया गया है और हज़ार बेड का हॉस्पिटल बनाने का ये प्लान किया गया है। तो लोग अपना ध्यान रखें, हर साल जो है वो अपना फुल बॉडी स्कैन करवाएं, यानी फुल बॉडी का जांच करवाएं। साथ ही आपको कुछ टिप्स बता दूं, डायरेक्ट जो पन्नी होता है उस पर कोई भी गर्म चीज़ रख कर ना खाएं, खासकर अंडा, अंडा को न्यूज़पेपर पर रख के नहीं खाएं। न्यूज़पेपर का जो इंक होता है वो बहुत ही ख़राबी करता है। आपको बता दूं सबसे ज़्यादा कैंसर जो है वो इस न्यूज़पेपर के इंक से ही फैलता है, तो इस चीज़ से सावधान रहें। साथ ही आपको बता दूं कि सत्तर करोड़ रुपए जो है वो मशीनरी पे खर्च होंगे। कैंसर और गंभीर बीमारियों की पीईटी स्कैन में ज़रूरी रेडियोधर्मी आइसोटोप यही होगा तैयार। बता दूं कि इसकी लागत जो है वो सत्तर करोड़ आएगी। ये बनने के बाद जो है वो कैंसर पीड़ित जो मरीज है वो एक ही स्थान पे इनका इलाज जो है वो आसान हो जाएगा। स्वास्थ्य विभाग के ओर से जो साइक्लोट्रॉन है उसकी यूनिट बैठाने की मंजूरी मिल गई है।
अभी जो है ये मशीन जो है वो बाहर से मंगाना पड़ता है या फिर लोगों को ही बाहर जाना पड़ता है, तो बहुत ही दिक्कत होता है लोगों को। तो उम्मीद करते हैं इस ये जो कैंसर हॉस्पिटल है इसका जल्द से जल्द विस्तार हो। आ, तीन सालों में तो कहा गया है कि ये बनकर तैयार हो जाएगा, तो हमारे बिहार के लोगों को जो है वो बाहर नहीं जाना पड़ेगा, ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, जल्द से जल्द यहाँ पे इलाज हो जाएगा। आपको बता दूँ अगला न्यूज़ जो है वो सदपुरा गुमटी पर आरओबी के लिए 48 करोड़ की प्रशासनिक स्वीकृति जो है वो मिल गई है। मेहरबानी हुआ है ये क्योंकि चुनावी डुगडुगी बजने से ऐन पहले मिली है मंजूरी। वर्षों से अटका था ये प्रस्ताव जो है वो काफ़ी समय से अटका हुआ था। आपको बता दूं कि लोगों को इतना परेशानी होता है क्योंकि ये जो गुमटी है ना वो स्पेशल गुमटी है और यहाँ 10 घंटे से अधिक जो है वो गुमटी ये बंद रहता है। Muzaffarpur नारायणपुर आनंद के बीच में ये सतपुरा गुमटी पड़ता है। इसकी संख्या जो है वो 100 है। पथ निर्माण विभाग के अपर मुख्य सचिव जो हैं उन्होंने इसका जो है वो जानकारी दिया। ये अच्छी खबर है कि इसका जो है वो स्वीकृति मिल गया है, लेकिन इसको बनाना इतना आसान होगा नहीं क्योंकि इसमें जो है वो ज़मीन अधिग्रहण का अड़चन है। आपको बता दो कि गुमटी के दोनों ओर जो है वो वर्तमान सड़क काफ़ी पतली है, काफ़ी पतली भी नहीं कहेंगे यानी मीडियम साइज़ कहेंगे, जबकि सड़क के जो दोनों ओर हैं वो बड़े-बड़े मकान हैं। ऐसे में जो है वो भूमि अर्जन में बाधा आना संभव, पूरी तरह संभव है। यदि विभाग जो है वो भूमि अर्जन करके ज़मीन अधिग्रहण कर लेता है तभी आरओबी का निर्माण हो पाएगा।
बात कर ले अगले न्यूज़ की तो अखाड़ा घाट रोड से हटाया जाएगा अतिक्रमण। सड़क की ज़मीन पे जो सिकंदरपुर थाना है आ, वो जो है वो शिफ्ट किया जाएगा। सख्ती की जा रही है सड़क की संख्या से अस्थायी व अस्थायी अतिक्रमण हटाने के लिए निगम करेगा कार्रवाई। पाँच अप्रैल तक अगर शहर से अतिक्रमण नहीं हटाया गया तो पता है आपको कि दर्ज कराया जाएगा हाई कोर्ट की अवमानना का केस। यानी हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया था कि पूरा Muzaffarpur जो है उसे अतिक्रमण हटाया जाए।
और ये ऑर्डर दिए हुए लगभग छः महीने से ऊपर हो गया, लेकिन इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। कुछ कुछ जगह कार्रवाई की गई है लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। तो वैसे भी ये जो सिकंदरपुर थाना है इसे तो शिफ्ट करना ही था क्योंकि इसी साइड से जो नया आरओबी मतलब नया जो ब्रिज बनना है वो इसी साइड से बनना है। तो देखते हैं कब काम होता है और क्या काम होता है। सारा रिपोर्ट जो आपको मिलेगा वो the bihar explorer पे पे मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.